Hey guys, welcome back to my channel. In today's video हम लोग पढ़ने जा रहे हैं MCQs of chapter Sushruta Sutra Sthan 15। तो अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगती हैं MCQs videos, तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और मेरे को साथ साथ में ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताया करो कि आपको कैसी वीडियोस चाहिए कि मैं अपलोड करूँ, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं with today's video. The very first question of today's video is आर्तव क्षय की चिकित्सा है। तो आर्तव क्षय की चिकित्सा आपसे पूछी गई है, बतानी है क्या है। Options are, the first option is संशोधन आग्नेय द्रव्य, सेकंड है श्लेष्म वर्धन द्रव्य उपयोगा, थर्ड is वाजीकरण एंड फोर्थ is रक्तपित्त के समान। Now this chapter is very very important. बहुत सारे जो क्वेश्चंस हैं उनके बहुत सारे रेफरेंसेस हैं जो कि मैं सारे मेंशन नहीं कर पाई हूँ। सेम ही क्वेश्चन अलग अलग एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा बार पूछे जा चुके हैं। So it's very important chapter. तो इसका जो आंसर है फर्स्ट क्वेश्चन का, that is option number first. मतलब आर्तव क्षय की चिकित्सा जो आचार्य सुश्रुत जी ने बताई है, उन्होंने बोला है संशोधन और आग्नेय द्रव्यों को यूज करना है फॉर द चिकित्सा ऑफ आर्तव क्षय। So first question is, first option is the correct option for this question. Now let's move to the next question. Sushruta अनुसार वायु और अग्नि धारण कर्म है। तो वायु और अग्नि को धारण करना किसका कर्म है? वायु अग्नि धारण कर्म जो है वो किसका है? फर्स्ट ऑप्शन इज वात, सेकंड ऑप्शन इज पित्त, थर्ड ऑप्शन इज पुरीष एंड फोर्थ ऑप्शन इज रस। नाउ इस वीडियो में गाइस मेरी आवाज़ जो है वो आपको थोड़ी सी ख़राब लग रही होगी क्योंकि मेरे को कफ और कोल्ड है बहुत दिनों से, तो थोड़ा एडजस्ट कर लीजिएगा इसी आवाज़ के साथ। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys, that is option number third which is पुरीष, right. The next question is सर्वनेत्र गौरवम किसका लक्षण है? तो सर्वनेत्र गौरवम लक्षण पूछा हुआ है, very important question. First option is मज्जा क्षय। क्या मज्जा का क्षय होने पर सर्वनेत्र गौरवम होता है? सेकेंड ऑप्शन इज मज्जा वृद्धि, थर्ड ऑप्शन इज कफ क्षय and the fourth option is कफ वृद्धि। And the correct option here is the option number second which is majja vriddhi. Sarv netra gauravam is the lakshana of majja vriddhi, right. So second option यहाँ पे हो गया है बिल्कुल ही correct option for this question. Now let's move to the next question.
किस आचार्य ने बताया कि अभ्यंतर बल ओज है और वह सभी क्रियाओं को करता है? तो ऐसा किस आचार्य ने बताया है कि जो हमारा अभ्यंतर बल है वो ओज है और वो ओज ही है जो कि सभी क्रियाओं को करता है। First option is Charak, second option is Sushruta, third option is Chakrapani and the fourth option is Dalhana. तो यहाँ पे जो करेक्ट करेक्ट आंसर है, I know आप सभी को पता है, लेकिन एग्ज़ाम के लिए ऐसे क्वेश्चंस जो हैं वो वहाँ पे पता नहीं चलते हैं बेसिकली, तो आपको यहाँ से उसको अच्छे से माइंड में रख के चलना है। आचार्य सुश्रुत जी ने बताया है which is option number second. तो यहाँ से आपको हमेशा याद रहना चाहिए कि आचार्य सुश्रुत जी ने क्या बताया है कि आभ्यंतर जो बल है वो ओज है और वह सभी क्रियाओं को करता है। So that is the correct option. Now the next question is, वात वृद्धि में निम्न में से कौन सा लक्षण पाया जाता है? And the options are, the first option is अल्प निद्रता, सेकेंड ऑप्शन है अवसाद, थर्ड ऑप्शन is बल हानि and the fourth option is गाढ़ वर्चस्वम। तो कौन सा यहाँ पे ऑप्शन सही है, कौन सा जो लक्षण है वो पाया जाता है वात वृद्धि अगर होती है तो? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है that is the option number fourth which is गाढ़ वर्चस्वम। वात वृद्धि में गाढ़ वर्चस्वम का लक्षण जो है वो पाया जाता है। So fourth option is the correct option for this question. Now the next question is, किसके अनुसार ओज और साधक पित्त समान है? तो कौन से आचार्य हैं जिन्होंने ओज और साधक पित्त को एक समान माना है, समान किसने माना है? ऑप्शन सात, first option is Chechak, second option is Dalhana, third option is Hemadri and the fourth option is Chakrapani Dutt. तो ओज और साधक पित्त को एक समान मानने वाले जो आचार्य हैं वो हैं आचार्य डलहन जी। सो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है फॉर दिस क्वेश्चन। तो आपको ऐसी चीज़ें जो है वो एग्जाम के लिए स्पेसिफिकली याद रखनी बहुत इंपॉर्टेंट है, because ऐसे क्वेश्चन आते हैं और फिर वहाँ पे हम लोग सोचते हैं कि ये क्वेश्चन कहाँ से आ गया, ये तो हमने कभी पढ़ा नहीं, जबकि सारा कुछ हमारे सामने ही होता है लेकिन हम लोग उसको स्किप कर देते हैं। So you don't have to skip this things, keep in mind ऐसे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट रहते हैं। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे गाइस, स्फिग ग्रीवा शुष्कता निम्नलिखित में से किसका लक्षण है? तो आपको बताना है कि जो नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं उनमें से किसका लक्षण है स्फिग ग्रीवा शुष्कता। फर्स्ट ऑप्शन इज मांस क्षय, सेकेंड ऑप्शन है मेद क्षय, थर्ड ऑप्शन इज रक्त क्षय and the fourth option is शुक्र क्षय।
तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number first. Of course मांस क्षय का लक्षण है स्फिग ग्रीवा शुष्कता। So first option is the correct option for this question. Now let's move to the next question guys. यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं कि जो एक एक क्वेश्चन है उसके कई सारे रेफरेंसेस है, कई सारे एग्जाम्स में वो पूछा जा चुका है, जबकि मैंने यहाँ पे वो सारे के सारे मेंशन नहीं किए हैं। ऑफ कोर्स मैं कर नहीं सकती थी क्योंकि वो बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट हो जाती फिर, तो यहाँ पे मैंने एक एक ही किया है। वैसे this questions are very important, right. Now the next question is दोष धातु मल मूलम ही शरीरम किसके द्वारा निर्दिष्ट है? तो किसने ऐसा बोला है या किसका ये श्लोक है? This is the question basically. दोष धातु मल मूलम ही शरीरम, दोष धातु मल जो है वो ही शरीर का मूल है। तो किसने ये निर्दिष्ट किया है? First option is Charak, second option is Sushruta, third option is Bhagwat and the fourth option is Sharangdhar. Now again आपको यहाँ पे इसका आंसर मालूम है, I know, लेकिन आपको एग्जाम में इसका आंसर मालूम नहीं होगा अगर आप लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से ना पढ़ते हुए स्किप करेंगे। सो यू हैव टू, uh, इसको रिमेंबर रखना है इन योर माइंड कि जो दोष धातु मल मूलम ही शरीरम किसने बोला है? आचार्य सुश्रुत जी ने बोला है। सो, यहाँ पे Sushruta is the correct option. Now the next question is धमनी शैथिल्य लक्षण मिलता है। तो धमनी शैथिल्य जो है वो लक्षण किस में मिलता है, किस क्षय में मिलता है बेसिकली, क्योंकि all the options are of क्षय। फर्स्ट ऑप्शन इज रक्त क्षय, सेकेंड ऑप्शन है रस क्षय, थर्ड ऑप्शन इज मांस क्षय and the fourth option is मेद क्षय। धमनी शैथिल्य जो लक्षण मिलता है गाइस वो मिलता है किसमें मिलता है? वो बेसिकली मांस क्षय के अंदर वो लक्षण मिलता है। सो धमनी शैथिल्य लक्षण मिलता है मांस क्षय के अंदर। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल ही करेक्ट ऑप्शन है फॉर दिस क्वेश्चन। अगर मांस का क्षय है तो उस पेशेंट में धमनी शैथिल्य मिलेगा। Third option is the correct option for this question. Now let's move to the next question. Sushruta के मत अनुसार गर्भ अस्पंदन एवं अनुन्नत कुक्षिता किसका लक्षण है? तो ऐसा क्या होता है कि जिसमें हम लोगों को एक तो गर्भ अस्पंदन देखने को मिलता है और साथ में भी, साथ में ही अनुन्नत कुक्षिता जो है वो भी देखने को मिलती है। Options are, the first option is गर्भ क्षय, सेकंड ऑप्शन है गर्भपात, थर्ड ऑप्शन इज मूढ़ गर्भ and the fourth option is मृत गर्भ। सो तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या है? ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है ना गर्भ क्षय, उसमें हमें गाइस ये देखने को मिलता है कि गर्भ क्षय हो गया है अगर, तो गर्भ का अस्पंदन होता है वहाँ पे और वहाँ पे होता है अनुन्नत कुक्षिता। तो दैट इज द लक्षण ऑफ गर्भ क्षय। फर्स्ट ऑप्शन जो है that is the correct option for this question. Next question is संधि विश्लेषो गात्र सदन दोषाच्यवन क्रिया सन्निरोध ये डैश के लक्षण है। तो किसके लक्षण हैं ये सारे के सारे, ये आपको बताना है। फर्स्ट ऑप्शन इज ओज क्षय, सेकेंड ऑप्शन है ओजोमय, थर्ड इज ओजो विसंस and the fourth option is ओजो व्यापत। You can see reference मैंने आपको दिया हुआ है, AIAPGET 2021 में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो ये सारे के सारे लक्षण जो हैं, these are the लक्षणा ऑफ ओजो विसरंस, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड है। उसमें होता है क्या क्या होता है, संधि विश्लेषो गात्र सदन दोषाच्यवन क्रिया सन्निरोध, ये डैश किसके मतलब ओज क्षय के लक्षण हैं। So first option is the correct option for this question. Now let's move to the next question. निम्न में से किन्हें शरीर के मूल कहा गया है? तो यहाँ पे गाइस आपको एक जो बात है वो ज़रूर याद रखनी है कि शरीर के मूल की बात हो रही है और निम्न में से हो रही है, लेकिन you have to remember कि ये अकॉर्डिंग टू सुश्रुत, एक बात की याद जो रखने वाली बात है वो ये है कि अकॉर्डिंग टू सुश्रुत यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे you can see Bihar PSC 1998 में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और भी बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है, लेकिन मैंने यहाँ पे एक ही एग्ज़ाम का मेंशन किया हुआ है, रेफरेंस आपको दे रखा है। तो आपको बस याद रखना है कि अकॉर्डिंग टू सुश्रुत यहाँ पे बात चल रही है, वो आपके कॉन्शियस में होनी चाहिए चीज़, राइट। फर्स्ट ऑप्शन देखो क्या है, त्रिदोष। सेकेंड ऑप्शन इज दोष धातु मल। थर्ड ऑप्शन इज हृदय मस्तिष्क वृक्क and the fourth option is आहार निद्रा और ब्रह्मचर्य। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number second which is दोष धातु और मल। दोष धातु और मल को आचार्य सुश्रुत जी ने शरीर के मूल कहा है। सो यहाँ पे जो सेकंड ऑप्शन है दोष धातु मल, that is the correct option for this question. Now let's move to the next question. स्वेदम लक्षण है, तो जो स्वेदम है वो लक्षण किसका होता है बताओ। फर्स्ट ऑप्शन क्या है, आर्तव वृद्धि। सेकेंड है स्वेद वृद्धि, थर्ड है मेद वृद्धि and the fourth option is गर्भ वृद्धि। तो जो स्वेदम है that is the लक्षणा ऑफ किसका लक्षण है, ये गर्भ वृद्धि का लक्षण है। सो यहाँ पे जो फर्स्ट, सॉरी जो फोर्थ ऑप्शन है गर्भ वृद्धि, that is the correct option for this question. स्वेदम लक्षण है गर्भ वृद्धि का, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन इज त्वक शोष ये किसका लक्षण है? तो त्वचा का शोष होना, त्वक शोष होना इज लक्षणा ऑफ विच. ऑप्शन देखो, तो फर्स्ट ऑप्शन इज रस क्षय, सेकेंड ऑप्शन इज रक्त क्षय, थर्ड ऑप्शन इज स्वेद क्षय and the fourth option is मेद क्षय।
Again the reference is given to you, जिस क्वेश्चन, जिस एग्जाम में ये पूछा जा चुका है क्वेश्चन, जहाँ से मैंने लिया है। तो त्वक शोष is the lakshana of the option number third is the correct option here guys. स्वेद क्षय का लक्षण है, त्वक शोष is the lakshana of स्वेद क्षय। So third option is the correct option for this question. Now let's move to the next question. Sushruta अनुसार निम्नलिखित में से किसका ओजो दुष्टि में समावेश नहीं किया गया है? ठीक है, तो अगर ओज की दुष्टि की बात हो रही है, मतलब यहाँ पे बेसिकली पूछा गया है कि ओज दुष्टि के जो टाइप्स बताए गए हैं या फिर उसके जो प्रकार बताए गए हैं उसमें किसका इंक्लूड जो है, किसको इंक्लूड नहीं किया गया है। ठीक है, एक एक्सेप्शन का क्वेश्चन है, तो आपने सबसे पहले अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ना है कि नहीं का क्वेश्चन है, यहाँ पे नहीं किया गया है। Then you have to come on the options. ठीक है, तो ये अभी ऑप्शंस को पढ़ लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन इज व्यापक, सेकेंड ऑप्शन है विसरंस, थर्ड ऑप्शन इज विभ्रंश and the fourth option is क्षय। तो यहाँ पे गाइस जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number third which is विभ्रंश। तो जो विभ्रंश है उसको समावेश उसका नहीं किया गया ओज दृष्टि में, जिसका मतलब क्या हो गया कि समावेश किया गया है किस किस को, व्यापद को, विस्रंस को और क्षय को, इन तीनों को समावेश किया गया है, जबकि जो विभ्रंश है उसका समावेश नहीं किया गया है। So third option is the correct option <coughs> for this question. Now let's move to the next question. Sushruta अनुसार बस्ती तोद ये लक्षण किसमें पाया जाता है? बस्ती तोद का लक्षण, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन इज मूत्र क्षय, सेकेंड ऑप्शन है मूत्र वृद्धि, third option is A and B both, मतलब मूत्र क्षय और मूत्र वृद्धि दोनों में ही है, या फिर द फोर्थ ऑप्शन इज मूत्र कृच्छ। तो ये बहुत ही एक कंफ्यूजिंग सा है क्योंकि सभी में हमें सेम सेम ही लगता है, बस्ती, मूत्र क्षय, मूत्र वृद्धि, मूत्र कृच्छ में नहीं पता चलता, ठीक है, कंफ्यूजिंग होता है, I know. तो सुश्रुत अनुसार जो बस्ती तोद है वो लक्षण पाया जाता है गाइस। यहाँ पे आपका जो करेक्ट ऑप्शन होगा दैट इज द मूत्र क्षय और मूत्र वृद्धि दोनों में ही है। So third option is the correct option for this question. बस्ती तोद जो लक्षण है वो मूत्र क्षय होने पर भी होता है पेशेंट के अंदर और मूत्र वृद्धि होने पर भी होता है बस्ती में तोद। So third option is the correct option for this question which is A and B both. Now the next question is Okay, so the question is क्रिया असन्निरोधश्च, ये किसका लक्षण है? क्रिया असन्निरोधश्च is the lakshana of which? First option is ओजो विसरंस, सेकंड ऑप्शन है ओज व्यापद, थर्ड ऑप्शन इज ओज क्षय एंड द फोर्थ ऑप्शन इज वात क्षय। तो यहाँ से आपको ये तो पता चल ही गया है कि ओज विसरंस, ओज व्यापद, ओज क्षय, इनके जो लक्षणास हैं they are very important for the exam point of view, MCQ point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आपको सारे के सारे पढ़ लेने हैं। बेसिकली आपको रेफरेंस दिया हुआ है, गो टू द बुक और वहाँ से सारे के सारे पढ़ लीजिए। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है guys, that is the option number first which is ओजो विसरंस। क्रिया असन्निरोधश्च is the lakshana of ओजो विसरंस। तो first option is the correct option for this question. Now the next question is, तो यहाँ पे बेसिकली आपको पूछा हुआ है कि प्राकृत कर्म जो है वो पूछ रहे हैं किसका है, कौन सा प्राकृत कर्म, अग्निधारण। तो अग्निधारण किसका प्राकृत कर्म है? फर्स्ट ऑप्शन इज पुरीष, सेकेंड ऑप्शन है श्वेत, थर्ड ऑप्शन इज रस एंड फोर्थ ऑप्शन इज रक्त। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number first which is पुरीष। अग्निधारण किसका प्राकृत कर्म है? पुरीष का प्राकृत कर्म है अग्निधारण। तो ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं गाइस, जब हम लोग बुक से पढ़ रहे होते हैं तो हमें एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर वर्ड्स के अकॉर्डिंगली स्पेसिफिकली याद नहीं रहता है। तो इनको याद करने का क्या तरीका है? फिर इनको याद करने का तरीका ये है कि आप चैप्टर को रीड कीजिए, फिर चैप्टर वाइज आप अच्छे से उसके MCQs को सॉल्व कीजिए, देन आपको पता चलेगा कि किस चैप्टर को, किस चीज़ को, किस श्लोक को किस तरीके से पढ़ना है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। इसीलिए मैं आपको बार-बार बोलती रहती हूँ कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है MCQs को प्रैक्टिस करना। Right, now the next question is, okay, so यहाँ पे आपको बेसिकली एक श्लोक दे के रखा हुआ है जो कि उन्होंने पूरा नहीं दिया है आपको, सिर्फ समदोषा डैश इत भिद्यते श्लोक का संदर्भ है। तो दिस श्लोक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। I know ये आप सभी को आता भी होगा, अगर किसी को नहीं आता है इट्स ओके, आपको मैंने यहाँ पे रेफरेंस दिया हुआ है। Actually the question is reference in itself, तो मैं आपको बताती हूँ पहले इसका आंसर क्या है। Then you have to check this question, check this shlok from the book, और आपको मेरे को कमेंट सेक्शन में ये पूरा का पूरा श्लोक लिख के बताना है। आपको बहुत इंपॉर्टेंट है इस पूरे श्लोक को याद होना, बहुत सारे बच्चों को आता होगा, जिसको नहीं आता है do check the book and write in the comment section. अगर आप हिंदी में राइट नहीं कर पा रहे हो तो इंग्लिश में ही कमेंट सेक्शन में लिखिए, लेकिन लिखना ज़रूर है।
तो ऑप्शंस क्या है? First option is Sushruta Sutra 15 by 48, second है सुश्रुत सूत्र 28 बाय 4, थर्ड है चरक सूत्र 1 by 15 and the fourth is Ashtanga Hridaya Sutra 15 by 20। तो राइट आंसर सभी को पता है, correct option here is the option number first which is Sushruta Sutra 15 by 48। जाइए अभी चेक कीजिए और do write in the comment section. Now the next question is, राग, पक्ति, तेज, मेधा आदि कर्म किस दोष के हैं? फर्स्ट ऑप्शन इज वात, सेकेंड ऑप्शन इज पित्त, third option is कफ and the fourth option is रक्त। तो ये काफ़ी एक इजी सा क्वेश्चन है जो कि बच्चों को आता होगा, I know आप सबको। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number second which is पित्त। मतलब राग, पक्ति, तेज, मेधा आदि जो हैं they are the कर्म ऑफ पित्त दोष। तो यहाँ पे second option is the correct option for this question. Now let's move to the next question guys. Sushruta के अनुसार लेखन बस्ती का प्रयोग किस व्याधि में किया गया है? तो लेखन बस्ती की अगर बात हो रही है यहाँ पे, फर्स्ट ऑप्शन क्या है आपके पास? अति स्थौल्य, सेकंड ऑप्शन इज अतिकृश, थर्ड ऑप्शन है both A and B and the fourth option is none. तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पे कौन सा है guys? Correct option is the option number first which is अतिस्थौल्य। सुश्रुत के अनुसार लेखन बस्ती का जो प्रयोग है वो अतिस्थौल्य व्याधि में किया गया है। फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है for this question. Now that's it for today's video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी गाइस। वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए for more such videos and do let me know in the comment section कि आप और कैसी वीडियोस चाहते हैं मैं अपलोड करूं for the studies of BAMS, right. Now thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।